आज हमें Boolean ऑब्जेक्ट समझना है कि कैसे हम Boolean का यूज़ करते हैं और नए ऑब्जेक्ट को डिज़ाइन करते हैं। Boolean एक्चुअली में दो ऑब्जेक्ट जब होते हैं हमारे पास में तो उन दोनों ऑब्जेक्ट को मिला करके कोई नया तीसरा ऑब्जेक्ट जो एडवांस ऑब्जेक्ट होता है उसको डिज़ाइन करने के काम में आता है। तो हम इसका कैसे यूज़ करेंगे उसको देखने के लिए पहले लाइट बॉक्स से हम कुछ मॉडल यहाँ से निकालते हैं, ओपन करते हैं। तो चलते हैं, यहाँ पर ये ज्वेलरी का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ से हमें एक ये रिंग आ रही है, इसको हम ओपन कर लेते हैं डबल क्लिक करके। तो हमारे सामने आप देखोगे कि ये रिंग नाम का मॉडल जो है वो आ चुका है, ठीक है। तो हमें Boolean ऑब्जेक्ट यूज़ करना है, मिलेगा कहाँ पर? तो सब टूल जो पैनल है हमारा, सब टूल की पहले भी क्लासेस हो चुकी हैं, लास्ट दो क्लासेस आप देख लेना, क्लास नंबर लेसन नंबर एट और नाइन। तो यहाँ पर देखिए एक लेयर है और सिंगल ऑब्जेक्ट है जिसमें रिंग पड़ी हुई है, ठीक है। नीचे जब आओगे यहाँ पर तो आपको यहाँ पर Boolean का एक ऑप्शन दिखाई देगा, तो इसको क्लिक कर लेते हैं। लेकिन ये ऑप्शन अभी देखिए हाईलाइट नहीं हो रहे हैं। तो ये हाईलाइट क्यों नहीं हो रहे हैं? क्योंकि अभी हम तैयार नहीं हैं, रेडी नहीं है Boolean करने के लिए। तो अब कैसे ये Boolean होगा वो देखते हैं। देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है ऊपर Live Boolean का, इसको आपको ऑन करना पड़ेगा। जब इसको आप ऑन कर लोगे तब आप Boolean ऑपरेशन कर सकते हो। तो सबसे पहली कंडीशन ये है कि Boolean, Live Boolean आपका ऑन होना चाहिए। दूसरी कंडीशन ये है कि एक से ज़्यादा ऑब्जेक्ट होने चाहिए। हमारे पास तो अभी सिंगल ही ऑब्जेक्ट है, तो एक ऑब्जेक्ट और यहाँ पर हमें आ, आ, लेके आना पड़ेगा। तो वो ऑब्जेक्ट कौन सा होगा देखते हैं। यहाँ से अपेंड कराते हैं। लेट्स की यहाँ पर हम एक, एक स्फीयर को ऐड करा लेते हैं और इस स्फीयर को थोड़ा सा स्केल डाउन करेंगे, काफ़ी बड़ा आ रहा है यहाँ पर। आ, ये हेड हो गया है शायद, इस वजह से दिखाई नहीं दे रहा था। और इसको आप प्लेस कर लीजिए जहाँ पर भी आपको प्लेस करना है। लेट्स की हमें ये यहाँ पर प्लेस करना है, राइट। ये ये तो ये हमारे पास में एक ऑब्जेक्ट आ गया। देखिए यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ये दो नंबर जो है ये ये हमारा ऑब्जेक्ट है जिसमें ये दो हैं, स्फीयर और रिंग। अब ये हमारे पास में दो ऑब्जेक्ट आ चुके हैं। Live Boolean हमने ऑन कर रखा है ऑटोमेटिकली, हम देखना चाहते हैं कि ये हो क्या रहा है। तो अब आपको ये Boolean यूज़ करना है। आपको क्या करना है, दो लेयर होनी चाहिए, एक ऊपर एक नीचे। लेयर आपको ऊपर वाली सिलेक्ट करनी होगी, राइट। ये और यहाँ पर देख रहे हैं कि ये तीन ऑप्शन बन के आ रहे हैं, एक ये डबल सर्कल, एक ये सर्कल देखिए हाईलाइट नहीं हो रहा है पर ये कटा हुआ है, एक ये दो सर्कल के बीच कॉमन एरिया आ रहा है। तो जब भी Boolean आप करोगे तो ये तीन फंक्शन आपको मिल जाएंगे। तो हम बता देते हैं, पहला फंक्शन है कि दो ऑब्जेक्ट को अगर जोड़ के एक सिंगल ऑब्जेक्ट बनाना है तो ये पहला ऑब्जेक्ट आ रहा है जिसमें दो सर्कल दिखाई दे रहे हैं, आपका इसी पर क्लिक होना चाहिए, राइट। अगर आपको लगता है कि पहले ऑब्जेक्ट से दूसरा ऑब्जेक्ट डिलीट हो जाए, मतलब अगर ये रिंग है इसमें से ये ऑब्जेक्ट डिलीट हो जाए और जब ये डिलीट होगा तो अपने साथ अपना एरिया भी लेके जाएगा जो शेयर एरिया हो रहा है। तो सब्ट्रैक्ट बोलते हैं इसको, माइनस करना, जैसे ए माइनस बी होता है ना, तो ए माइनस बी होगा, ए ये रिंग हो जाएगा, बी ये स्फीयर हो जाएगा। तीसरा है कि ये इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन का मतलब होता है कि दो ऑब्जेक्ट के बीच में जितना भी कॉमन एरिया हो रहा है ना, जो ये शेयर कर रहे हैं, बस उतना बचेगा, बाकी सब एरिया हट जाएगा। चलो करके देख लेते हैं। तो आ, जो लेयर ऊपर होगी वो ए लेयर होगी, जो नीचे लेयर होगी वो बी लेयर होगी, राइट। तो अब देखते हैं कैसे करना है। तो नीचे वाली लेयर में हमने क्या किया, सबसे पहले ये ऑप्शन यूज़ किया, ये वाला ऑप्शन, ये चेक लगा हुआ, हमने कुछ किया नहीं है, बस यहाँ पर आके आपको boolean करना पड़ेगा। कहाँ पर, नीचे जो ऑप्शन आ रहा है, देखिए ये अब ऑन हो गया है। जैसे आपने ये दो लेयर दे दी और Live Boolean ऑन किया, नीचे आपको ऑप्शन ऑन मिल गया। आप इसको क्लिक करेंगे, जैसे आप क्लिक करोगे ये ऑपरेशन परफॉर्म हो गया। यहाँ पर देखिए यूनियन रीमेसिंग इन प्रोग्रेस, ये भी चल रहा है, अभी ये कंटिन्यू कर रहा है, थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। अभी देखिए ये परफॉर्म हो गया, ठीक है, परफॉर्म हो गया। तो कैसे पता लगेगा, यहाँ पर देखिए आपका ये यू मेस ज्वेलरी करके एक नया ऑब्जेक्ट बन गया है। आप इसको क्लिक करोगे यहाँ पर तो देखिए यहाँ पर एक सिंगल लेयर और ये ऑब्जेक्ट जोड़ दिया गया है। शिफ्ट एफ प्रेस करोगे आप तो देखोगे यहाँ पर ये जुड़ चुका है। थोड़ा सा क्लोज चलते हैं, ये देखिए इसने जोड़ दिया है, ये देखिए यहाँ पर नीचे से चलते हैं ये, तो इसने एक सिंगल ऑब्जेक्ट बना दिया, दोनों को जोड़ दिया है एज इट इज़ और सिंगल ऑब्जेक्ट बना दिया। इसको बोलते हैं यूनियन करना, है ना। तो पहला ऑप्शन जो था यूनियन हुआ है, देख लेते हैं कैसे यहाँ पर। तो हमने ये यूनियन, दो सर्कल बन के यूनियन किया। अब चलते हैं, हमने इसको वापस से क्लियर कर क्लिक कर दिया है, ये वाला सब टूल लोड कर लिया है। ये वाला तो boolean वाला सब टूल था जो जोड़ के यूनियन होके आया है। वापस से हम आ जाते हैं जहाँ पर दो ऑब्जेक्ट था, राइट। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे वाले में ये जो डबल सर्कल है ना, इस पे नहीं, इसके बगल वाले में आपको क्लिक करना है यहाँ पर। तो अब जैसे ही बगल वाले क्लिक करोगे, यहाँ पर देखिए एक सर्कल पूरा पूरा आ रहा है, एक कट के आ रहा है। इसको सब्ट्रैक्शन बोले, सब्ट्रैक्ट करना। सब्ट्रैक्ट करना मतलब इस ए ऑब्जेक्ट से बी ऑब्जेक्ट माइनस हो जाएगा। तो देखिए ए ऑब्जेक्ट वही होगा जो ऊपर वाली लेयर है और बी ऑब्जेक्ट नीचे वाली लेयर। तो नीचे वाली लेयर को हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया है ऊपर वाली लेयर से। देखते हैं कैसा आया, ये कुछ इस टाइप से बन के आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए ये ऐसा दिखाई दे रहा है। अभी इसका फाइनल आउटपुट नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है कैसे दिखेगा, यहाँ से हम मेक boolean मेश को क्लिक कर देंगे। जैसे ही ये क्लिक करेंगे, थोड़ा सा ये प्रोग्रेस चल रही है, यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लेता है, जितना भी आपका मॉडल उसमें डिवीजन ज़्यादा होंगे उतना ही ज़्यादा टाइम लेगा। तो ये अब हो गया है। अब मिलेगा कहाँ पर, तो अगेन आपको वापस जाना है। यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिल जाएगा, ये ऑप्शन आया है, नहीं ये नहीं है, सॉरी ये आया यू मेस ज्वेलरी करके। इसको जैसे हम लोड करेंगे आप देखोगे कि हमारे पास में ये ऑब्जेक्ट आ गया है। देखिए तो उसने ए ऑब्जेक्ट से बी वाला माइनस हो गया है, स्फीयर हमारा माइनस हो गया है, राइट। तो ये हमारा एक ऑब्जेक्ट आ गया है इस तरह से, देखिए कुछ इस टाइप से बन गया, ठीक है। फिर से हम अपना लोड करते हैं कौन सा ऑब्जेक्ट जिसमें हमारे पास दोनों ऑब्जेक्ट थे, आई थिंक ये था, नहीं ये वाला था जिसमें दोनों ऑब्जेक्ट थे। हमने फिर से इसको लोड कर लिया है और नीचे जो है इसको हमने इंटरसेक्शन पे लगा दिया। इंटरसेक्शन का मतलब होता है कि दो ए और बी ऑब्जेक्ट का जो कॉमन एरिया हो रहा है, चलो हम दिखाते हैं कॉमन एरिया। यहाँ से देखो, इस जगह से, यहाँ से आपको कॉमन एरिया दिखेगा क्या कि ये इसका स्फीयर का इतना हिस्सा इतना ये, और इस रिंग का इतना हिस्सा ये, ये शेयर हो रहा है एक दूसरे से। तो इंटरसेक्शन में क्या होता है कि जो शेयर एरिया होगा बस वही बचेगा, बाकी सब डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा शेयर हो गया। शेयर होने के बाद में हमें ये फाइनल मेश चाहिए, तो आपको यहाँ जाकर मेक boolean मेश क्लिक करनी पड़ेगी। जैसे क्लिक किया, यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन लोड करेंगे, देखेंगे ये फाइनल ऑब्जेक्ट हमारा हो गया। फाइनल ऑब्जेक्ट जब आपको मिल जाएगा तो ये Live Boolean को आप ऑफ कर दोगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आपने तीन बना लिए। पहला क्या बनाया, यहाँ पर देखिए ये यूनियन बनाया था जहाँ पर दोनों ऑब्जेक्ट जुड़े हुए थे एक दूसरे से। दूसरा हमने सब्ट्रैक्शन बनाया था जिसमें हमने माइनस किया था एक दूसरे से ऑब्जेक्ट को। अगर ये लेयर हम ये ये लेयर अगर हम नीचे कर देंगे, स्फीयर वाली लेयर ऊपर कर देंगे, तो स्फीयर लेयर हमारी ए बन जाएगा और ये रिंग वाली हमारी बी बन जाएगा। तो जब हम सब्ट्रैक्शन का केस करते हैं तो हमें इसका ध्यान रखना होता है। बाकी इंटरसेक्शन में और यूनियन में हमें ध्यान नहीं रखना है कि कौन सी लेयर ऊपर रखनी कौन सी नीचे, लेकिन जब भी हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें ध्यान रखना होता है क्योंकि उसमें एक ऑब्जेक्ट माइनस होता है, डिलीट हो जाता है और एक रहता है। तो कौन सा बचाना है, जिसको बचाना है उसको ए बनाना पड़ेगा, लेयर को ऊपर रखना पड़ेगा, और ये इंटरसेक्शन हो गया। तो इस तरह से हमने boolean के तीनों फेस देख लिए हैं और तीनों फेस हमारे सामने हैं। ये देखिए ये तीन ऑप्शन यहाँ से जो दिखाई दे रहे हैं ये boolean के लिए होते हैं। रिक्वायरमेंट चीज़ें क्या है, कम से कम दो लेयर होनी चाहिए और ये Live Boolean ऑन होना चाहिए, ठीक है। जब आप उसको परफॉर्म कर लोगे फाइनल मेश आपको यहाँ से मिलेगी, नीचे boolean के अंदर मेक boolean मेश में क्लिक करेंगे वो आपके टूल में आ जाएगा, फिर वो आप वहाँ से लोड कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने boolean देख लिया। हम अगले टॉपिक में देखते हैं क्या हमें लेके आना है नया टॉपिक, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है आपको, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है आपको किस टाइप की वीडियो है, किस टॉप की टॉपिक पे वीडियो आपको चाहिए। हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Thank you.